हलो तोस्तों की डीवनिक स्वागत आपका मेरे फंड गुरुजी चैनल में कुछ दिनों पहले मुझे एक कमेंट्स रिसीव हुआ था जिसके नबर मुझसे ये पूछा गया था कि सर मेरी सैलरी केवल 8000 रुपे पर मन्त है मैं कैसे निवेश करू कितने का करू तो वो कमेंट मुझसे भूला नहीं जा रहा था तो मुझे लगा उसके उपर एक separate dedicated वीडियो जरूर बनानी चाहिए मैं उनका नाम नहीं ले रहा हूं लेकिन आज उनहीं के लिए वीडियो बना रहा हूं और उन जैसे और बहुत सारे लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूं जो 10,000-15 के आसपास payment पाते हैं जो 30-35,000 पाते हैं वो बहुत ही आसानी से अपने payment में से 6-7,000-8,000-10,000 तक वो बचा सकते हैं और वो mutual fund में निवेश करके अपने पैसे को बढ़ा सकते हैं अपने goal तक पहुंच सकते हैं जी हां तो आज की ये वीडियो specially dedicated है उन लोगों के लिए जो 8,000-10,000 ये 15,000 तक की income करते हैं महीने में कमाते हैं किसी भी source से कमाते हैं वो किस तरह से निवेश कर सकते हैं किस तरह की उनकी strategy होने चाहिए किस तरह के plan उनको लेनी चाहिए आज की वीडियो में आपको 110% help मैं करूंगा तो प्लीज वीडियो के साथ मैं अंतक बने रहेग तो वीडियो की शुरुआत सबसे पहले मैं करूंगा कि अगर आप अपनी salary से 2000 रुपे बचा सकते हैं केवल 2000 रुपे कोशिश करिए कोई और side business देखे कोई part time job करिए अगर किसी तरह करके आप 2000 रुपीज पर मांद भी बचा सकते हैं तो मेरे पास आपके लिए कमाल का idea है जी हाँ अगर आपके साधी हो चुकी है या फिर नहीं भी हुई है तो आने वाले time में जरूर होगी आपके बच्चे भी होगे उन बच्चों को पढ़ाना भी है और आगे जाकर उनकी education को भी आपने देखना है तो यहाँ पर कुछ important चीजे में आपको बोला चाहता हूँ क कि life का कोई भरोसा नहीं है मेरी जिंदगी हो या आपकी जिंदगी हो किसी की भी life की कोई guarantee card नहीं है कि तुम्हारी life इतने साल तक चलती ही चली जाएगी यहाँ पर car company बोलती है five year तक warranty है कुछ भी नहीं होगा लेकिन हो जाता है तो यहाँ तो यहाँ तो यह मानव सरीर है क कुछ भी हो सकता है तो यहाँ पर सबसे पहले ऐसे लोगों को मैं बोलूँगा कि अपने पास कम से कम 30 से 40 लाख रुपए का एक अच्छा सा time plan अपने पास जरूर रखिए सब कुछ भूल चाहिए सबसे पहले एक time plan रखिए क्योंकि आप अपनी छोटी सी payment से बहुत मुस् दुनिया में ना रहें तो हमारे परिवार का क्या होगा उस time पर आप जरूर सोचेंगे कि मुझे एक अच्छा सा time plan लेना चाहिए अगर आपकी salary 15,000 के आसपास है तब आपको एक करोड तक का time plan देखना चाहिए जो around 12-1300 रुपए में आ जाएगा अगर आपकी salary 8-10,000 policy में जो पैसे जाते हैं वो आपको return कभी नहीं मिलते हैं लेकिन अगर खुजा नखासता आपको कुछ हो जाए तो एक बहुत बड़ा रकम एक बहुत बड़ा corpus आपकी family के लिए खड़ा हो जाता है तो यहाँ पर जो गाउं में LIC agent आते हैं मैं उनके बिलकुन भी बताना चाहूंगा वो जब आपके सामने कोई plan paste करते हैं तो वो किस तरह का होता है मैं main main idea बताना चाहता हूं ज्यादा टेक्निकल जा करके LIC की ओपर मेरा topic नहीं है लेकिन बता देता हूं वो बोलते हैं कि सर आपको धाई से 3,000 रुपए महीने जमा करने हैं अगर आप ज इससे ज़्यादा कोई नहीं बोल सकता ना कोई दे सकता है अब मुझे यह नहीं समझ में आता है कि यहाँ पर धाई से 3,000 रुपए आप दे रहे हैं और यहाँ पर आपको cover जो है वो 10 से 12,15 रुपए मिल रहा है तो मेरे इसाफ से यह enough नहीं है आप मेरे खयाल से विलकुन इस IP आपको buy करनी है कितने रुपए की करनी है आपका portfolio create कर रहा हूँ मैं प्लीज वीडियो के साथ में अंतक रहेगा यहाँ पर अभी मैं आपको लेकर चलूँगा अपने laptop के उपर तो दोस्तों अभी है आप मेरे laptop के उपर policybazar.com नाम की यह website मैंने open करी है केवल आपको य 83 रुपए पर मंथ आपको pay करने हैं 50 लाग का आपको cover मिलेगा और यहाँ पर up to 70 years से जाधे तक आपका backup रहेगा याद रखिए कि 70 से 80 साल तक आजकल कोई नहीं जीता है 100 तक तो कोई touchy नहीं कर पाता है तो 80 साल 70 साल अगर आपको cover है तो मेरे इसाब से आपकी पूरी life cover ह हो चुकी है उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो term plan लेते समय एक बहुत important बात का ध्यान रखिए का claim settlement ratio किसका सबसे अच्छा है वहाँ पर policy basic 500 रुपए ज्यादा हो कोई फर्क नहीं पड़ता है claim settlement ratio यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ पर आप ध्यान देंगे तो य मैं आपको specially recommend करूंगा अगर आप लेना चाहते कोई term plan तो SDFC life भी ले सकते हैं max life भी काफी अच्छा है यहाँ पर जो SDFC life है उसका अगर आप claim settlement ratio देखेंगे तो 99% का है जी हाँ तो बहुत यह अच्छा claim settlement ratio इसका मतलब यह है अगर हमें कुछ हो जाए तो हमारे परिवार को जो हमारे पैसे है insurance के वो कितनी आसानी से मिल सकते हैं उसके chances कितने हैं वो यह दरसा रहा है जी हाँ उसके बाद आप देख सकते है max life भी काफी अच्छा है तो यह उपर के जो भी यहाँ से 95 से उपर का claim settlement ratio रख रहे हैं वो इसका मतलब कह सकते हैं कि यह ठीक ठाक है यह 583 रुपए का tom plan मैं सिधा 600 रुपए ही निकाल देता हूँ हो सकता हो आप राइडिंग करने का सौक रखते हैं या फिर जहाँ जौब पर जाते हैं वा राइडिंग करते हैं तो यहाँ पर राइडर के लिए अलग से कुछ पैसे देने पड़ते हैं लाइक यहाँ पर आप कह सकते हैं कि 50-60 रुपए या 100 रुपए कुछ एड हो जाते हैं उसके उपर डेटेल वीडियो बना दूंगा अगर आपको requirement होगी तो यहाँ पर एक राइडर वाला claim अलग से देना पड़ता है इसमें ही एड हो जाएगा तो अगर आप बाइक राइडिंग के दौरान प्लान करेंगे उसके लिए केवल आपके पास 1400 रुपए है तो किस तरह से निवेश करेंगे अभी वो देखिए वो बताने जा रहा हूँ तो अभी शुरू होता है अपना main topic तो यहाँ पर ज्यादा कुछ करने की जूरुत नहीं आपको continue SIP कर रही है माल नीजे कि यहाँ स अभी आपका 15 साल का गोल है अभी नूली आपकी शादी हुई आपका एक बच्चा है तो 18-17 के बादी आपको एक बड़े कॉर्पस की जुरूत हो सकती है लड़की है तो 18-19 के बादी आप शादी करेंगे 18 से नीचे तो करिएगा भी मत बहुत गलत बात है और ऐसे लोगो आपको मिलेगा mutual fund SIP करने से और कितने तक पैसा बना सकते हैं इस 1400 रुपैसे केवल 1400 रुपैसे जी हाँ चलिए यहाँ पर SIP calculator मैंने खोला है SIP calculator खोलने से पहले मैं आपको mutual fund जो plan मैं आपको recommend करने वाला हूँ उसका मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि उसका किस तरह का return आपको देखने के लिए मिलता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी आप मेरे laptop के उपर कि यहाँ पर DSP mid cap fund जो है मैं आपको recommend करूँगा तो यहाँ पर मैंने DSP का mid cap ही क्यों चुना है सबसे पहले बताता हूँ mid cap मैंने इसलिए चुना है कि mid cap जो है वो safe होते है small cap के म target होगा वो 15 से 20 साल का होगा तो इसलिए आप mid cap के साथ जाए आपको एक अच्छा return देखने के लिए मिलेगा और यह जो DSP mid cap है यह अच्छे fund के साथ में account होता है यहाँ पर HDFC mid cap opportunity है वो भी काफी कमाल का fund है आप उसके साथ में भी जा सकते हैं यहाँ पर L&T का mid cap भी काफी अच्छा fund है उसके साथ में भी आप जा सकते हैं तो यह 3-4 plan मैं हमेशा recommend करता हूँ लेकिन यहाँ पर mid cap लोंगा मैं आपके लिए DSP का तो यहाँ पर आप देखेंगे यह fund काफी अच्छा है इस fund के बारे में मैंने already review भी बनाया है और इस fund को online कैसे buy कर सकते है उसके पर separate video यह भी बनाई हुई है पैसे निकालने तक मैंने live करके दिखाया है आप मेरे channel पर थोड़ी पुरानी video देखेंगे मिल जाएगा कोशिश करूँगा वीडियो के link यहाँ नीचे description में और यहाँ उपर card में देने के लिए उसको जाके देखिए का आपको पता चल जाएगा कै पर एक के हाथ में smartphone है और वो smartphone से ही mutual fund शुरू कर सकते हैं जी हाँ तो यहाँ पर आपको direct में जाकर के यहाँ पर 1.5% ज्यादा देने की बिल्कुँ जूरूत नहीं है expenses का केवल 0.98% है और यह जो fund है वो काफी अच्छा है यहाँ पर इसकी minimum SIP आप 500 रुपीज कर सकते हैं उसके बाद अगर आपके पाद 1400 रुपए है तो 1400 करिए 1000 है तो यहाँ पर minimum लमसम भी आप जो है इसमे 5000 कर सकते हैं इसके return की बात करें तो पिछला जो डेड़ साल रहा है ना mutual fund के लिए stock market के लिए वो काफी बुरा चला है अभी आप देखेंगे इस fund के बारे में तो यहाँ पर आपको 1 month का return अच्छा मिलेगा 3 month का भी ठीक टक मिलेगा और 1 year का return आपको काफी खराब देखने के लिए मिलेगा और 3 year का return आपको काफी अच्छा देखने के तो यहाँ पर ना तो हम 13 पकड़ेंगे ना तो हम 15 पकड़ेंगे यहाँ पर हम पकड़ेंगे 14% का return अगर आप 14% का annual return गेन करते हैं तो भी आपका कॉर्बस एक अच्छा का सा खड़ा हो जाएगा मैं भी आपको बताता हूं लेकिन यहाँ पर मैं बोलना चाहूंगा 14% जो तो यह 14% आ जाएगा कोई बड़ी चीज नहीं है ठीक है अभी यहाँ पर हम investment monthly investment जो हम करने जा रहे हैं वो 400 रुप है तो यहाँ पर आप मेरे screen पर देखते रहे हैं मैं आपको दिखाता हूं 400 रुप है मैंने यहाँ पर फिल कर दिया है और return accepted तो यहाँ पर हमने कितना पक माफी चाहता हूं आपसे यहाँ पर हम अभी शुरू करें इसको calculate बटन पर click करेंगे और देखेंगे कि हमको यहाँ पर कितना return जो है वो देखने के लिए मिलता है तो यहाँ पर हमने सारी चीजे फिल कर दी है investment period जो है वो 15 एर रखलते हैं चलिए यहाँ पर 15 एर कर दिया म 57,995 रुपीज बनेंगे 8,57,995 रुपए जो है वो बनेंगे आपने निवेश कितना किया आपने केवल 2,500 रुपए निवेश किया है 1400 रुपए पर मन निवेश करके आपका इमाउंट बहुत छोटा इसलिए आप 10 लाग के आसपास ही रहेंगे लेकिन एक गरीब इनसान क बढ़ा देते हो तकरीबन 5 साल कर देते हो माली जी यहाँ पर 15 से मैं सीधा 20 साल कर देता हूं तो यहाँ पर आपका जो जो रिटन है जो मैच्यूरिटी एमाउंट है वो यहाँ पर 15 लाख रुपए पार कर जाना चाहिए तो चलिए यहाँ पर 20 साल कर दिया है 14% के 1200 रुपए की continue SIP करते हैं बीच-बीच में लंसम भी डालते हैं तो मेरा आइडिया यह है कि आप तकरीबन 25 से 30 लाख भी जा सकते हैं जी यहाँ क्योंकि यह फंड काफी अच्छा है मैंने बहुत minimum पकड़ा है यहाँ पर जैसे जैसे देश आपका तेजी से तरकी करेगा मा ज्यादा दिखाई देगा माली जी कि यहाँ पर आप इसको केवल 2000 रुपए कर देते हो तो भी यहाँ पर आपको बहुत ही कमाल का रिटन देखने के लिए मिलेगा चलिए यहाँ पर 2000 कर दिया और फिर calculate बटन पर क्लिक करते हैं 26 लाख रुपए आप पार कर जाओगे और 26 उस भाई को मेरे उस फ्रेंड को यह reply मिल गया होगा कि अगर आपकी पेमेंट 8000 है और आपकी एवल 2000 रुपए बचा सकते हो अपने खर्चे में से किसी तरह तो आप किस तरह निवेश करोगे यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज एक लाइक करिएगा और हो सके तो फाइंड गुरुजी की इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ में शेर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएंगे तभी हर नोटिफिकेशन आपको मिलेगी बिना बेल आइकन के आजकल नोटिफिकेशन नहीं मिलती है थैंक्यू फॉर वाचिंग जैहिंद बंदे मात्रम